शादी ब्याह के सीजन में कुछ ऐसी खबरें आई हैं जो काफी दिलचस्प हैं। एक शादी में बाराती फिल्मी गानों पर थिरकते हुए पहुंचे, लेकिन दुल्हन का घर ही नहीं मिला। जबकि दूसरी शादी में दूल्हे ने ऐसा उदाहरण प्रस्तुत किया कि लोग वाह वाह कर उठे। एक शादी में द्वारचार की रस्म के दौरान हुए विवाद ने ऐसा तूल पकड़ा कि शादी का रिश्ता टूट गया। विदा करने के बजाय स्वजन को दुल्हन बनी बेटी अपने घर वापस ले जानी पड़ी। उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ से मिली खबर के मुताबिक शहर में एक ऐसा मामला सामने आया है कि बिना कन्या पक्ष का घर देखे ही युवक की शादी तय हो गई। बारात पहुंच भी गई और नाचते गाते बाराती जब विवाह स्थल पर पहुंचे तो वहां सन्नाटा था। कन्या पक्ष का घर बहुत खोजने पर भी उन्हें नहीं मिला। जो मोबाइल नंबर दिए गए थे वे बंद मिले। ऐसे में बाराती ठगा महसूस करते लौट आए और शादी तय कराने वाली महिला को घर लाकर बंधक बना लिया। पुरानी जेल के पीछे काशीराम कॉलोनी में रहने वाले एक युवक की शादी बिहार में हुई थी, लेकिन उसकी पत्नी काफी दिनों से मायके में रह रही है। इधर एक महिला के माध्यम से युवक की दूसरी शादी तय हो गई। बदले में युवक के घर वालों ने कन्या पक्ष को कुछ रुपए भी दिए थे। इस दौरान युवक के पक्ष ने कन्या का घर तक नहीं देखा और मऊ में बताए गए स्थान पर गुरुवार को बारात लेकर पहुंच गए। वहां कोई कन्या पक्ष का घर बताने वाला ही नहीं मिला। शनिवार को युवक पक्ष ने शादी तय कराने वाली महिला को बंधक बना लिया। सूचना पर पुलिस दोनों पक्षों को कोतवाली लाई, जहां लेन देन के बाद दोनों पक्षों ने समझौता कर लिया। बरेली से मिल रही खबर के अनुसार द्वारचार की रस्म के दौरान हुए विवाद ने ऐसा तूल पकड़ा कि शादी का रिश्ता टूट गया। विदा करने के बजाय स्वजन को दुल्हन बनी बेटी अपने घर वापस ले जानी पड़ी। तीन दिन चली वार्ता के बाद भी समझौता नहीं हो सका। बिथरी चैनपुर के गांव निवासी युवक नोएडा की एक कंपनी में सॉफ्टवेयर इंजीनियर है। उनकी शादी कन्नौज निवासी युवती से तय हुई थी। दोनों पक्षों में रजामंदी हुई कि बारात कन्नौज ले जाने की बजाय बरेली में ही समारोह किया जाए। शुक्रवार को शादी थी, इसके लिए लड़की पक्ष के लोग यहां आ गए। नरियावल स्थित एक बारात घर में समारोह होने लगा। द्वारचार की रस्म के दौरान तिलक करने को लेकर दुल्हन के चचेरे भाई व दुल्हा के मौसेरे भाई में विवाद होने लगा। उस वक्त लोगों ने शांत करा दिया, मगर जयमाल के दौरान एक बार फिर दोनों पक्षों में कहासुनी होने लगी।
पुलिस के अनुसार कुछ बाराती नशे में थे, उन्होंने ही विवाद बढ़ाया। अंततः दुल्हन के पिता ने शादी से इनकार करते हुए पुलिस बुला ली। रविवार तक दोनों पक्ष में वार्ता चली। थाना बिथरी चैनपुर के इंस्पेक्टर अशोक कुमार ने बताया कि लिखित में तय हुआ है कि लड़का पक्ष साढ़े छह लाख रुपए लड़की पक्ष को देगा, जो खर्च हुए हैं। उत्तर प्रदेश के ही प्रयागराज में यह कहावत चरितार्थ हुई है कि जोड़ियां इंसान नहीं, ऊपर वाला बनाकर भेजता है। यही बात साबित हुई है आरती और अवधेश के वैवाहिक बंधन में। सात फेरों से चंद घंटे पहले आरती छत से गिर गई। रीढ़ में चोट आने के साथ ही दोनों पैर टूट गए। जयमाल की रस्म संभव नहीं रही। वधू पक्ष ने छोटी बहन से विवाह का विकल्प दिया, लेकिन वर ने दो टुक कहा, पैर तो धीरे धीरे ठीक हो जाएंगे, वह उससे ही ब्याह रचाएगा जिससे रिश्ता तय हुआ है। फिर डॉक्टरों की सहमति से स्ट्रेचर पर ही फेरे लगे और सिंदूर दान की रस्म पूरी हुई। कुंडा के मुजटेही गांव निवासी दुखीराम मौर्य की बड़ी बेटी आरती की शादी 8 दिसंबर को खलेसरगंज बाजार कुंडा से लगे श्रीपुर अरुहरीपुर गांव निवासी अवधेश मौर्य से तय थी। इंटरमीडिएट उत्तीर्ण अवधेश नोएडा की कंपनी में काम करते हैं। घर में शादी की गहमा गहमी चल रही थी। दोपहर 12 बजे आरती घर में बच्चे को बचाने की कोशिश में छत से गिर गई। उसे नज़दीकी निजी अस्पताल ले जाया गया, जहां चिकित्सकों ने उसे प्रयागराज रेफर कर दिया। एक्सरे में दोनों पैर में फ्रैक्चर और स्पाइन में चोट की बात सामने आई। वर पक्ष को यह वाकया पता चला तो अवधेश समेत कई बाराती आरती के घर पहुंच गए। आरती की बहन से शादी का विकल्प दिए जाने पर अवधेश ने इनकार करते हुए आरती संग फेरे लेने की बात कही। इस पर डॉक्टरों को सारी स्थिति बताई गई। चिकित्सकों ने अनुमति दी तो करीब सात बजे आरती को एम्बुलेंस से घर ले जाया गया। स्ट्रेचर पर पड़े पड़े आरती ने अवधेश संग सात फेरे लिए। फिलहाल आरती का निजी अस्पताल में इलाज चल रहा है। घर वालों का कहना है कि ठीक होने के बाद धूमधाम से विदाई की जाएगी।
अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।